हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है हमारी क्लास में। क्या मैं लाइव हो चुका हूँ? जी हाँ, मैं लाइव हो चुका हूँ। अपनी आवाज़ सुनना काफ़ी ख़राब लगता है ना, मतलब क्या मेरी आवाज़ ऐसी है? <laughs> ठीक है दोस्तों, तो अनफॉर्चुनेटली गाइस क्लास जो हमारी लगी थी वो शेड्यूल थी फाइव फोर्टी फाइव पर, बट आपको पता है कि क्लास हमारी अब एट ए एम पे होती है, तो दैट्स वाई आपको थोड़ी दिक्कत यहाँ पर आई होगी। मैं थोड़ा वीडियो शेयर कर देता हूँ, कई बहुत सारे बच्चों को वीडियो मिल नहीं रहा, कमेंट कर रहे हैं मुझे, मैसेज कर रहे हैं, एक मिनट दीजिएगा बस। चलिए, सो गाइस आज डेट है 30 नवंबर, आज नवंबर का लास्ट डेट है दोस्तों, और मेरे हिसाब से नवंबर मंथ ये ख़त्म होने वाला है। हाँ, और इस नवंबर मंथ में क्या किया आपने, कैसे आपने पढ़ाई की, सब कुछ आपको पता है। तो दोस्तों ये मंथ अब ख़त्म होता है, नया मंथ शुरू होगा। नए मंथ में State Bank of India PO mains के बच्चों के एग्जाम्स हैं, और इसके बाद दोस्तों हर बच्चों का मौका मिलेगा State Bank of India clerical के लिए। तो आपके एग्जाम्स आपके सामने हैं, लक्ष्य आपके सामने है, और आपको पता है क्या करना है आपको दोस्तों। और दोस्तों एक बात पर ध्यान देना, दुनिया में आए हैं तो दंड दे के जाना है, इसलिए गाइस हमेशा लगे रहिए, अपने गोल को मत छोड़िए, मत भूलिए कि आप क्या करने के लिए यहाँ पर आए हैं। आप रॉक स्टार्स हैं और आप जीतने के लिए आए हैं। हारना आपके शब्द में नहीं होना चाहिए। हारना मतलब गाइस ऐसा हो सकता हो कि आपका सिलेक्शन ना हो, बट इसका मतलब ये नहीं कि आप हार गए हो। आपने बिल्कुल सीखा है लाइफ में दोस्तों। एक मेहनत करने वाला इंसान कभी खाली नहीं बैठता है, कोई परेशान नहीं होता है, तो हमेशा लगे रहें। ऑल द बेस्ट गाइस मेरी साइड से। और बस यही बोलेंगे सुबह सुबह और शुरू करेंगे अपना सेशन दोस्तों। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी बात और शुरू करते हैं अपना आज का सेशन दोस्तों। तो आज हमारे पास आपके लिए कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन दोस्तों है, तो इन्फॉर्मेशन की बात करेंगे इस, तो हाँ एक इन्फॉर्मेशन दोस्तों, ऑफर एंड टू नाइट दोस्तों, आज आपका ऑफर खत्म हो रहा है, ठीक है। मतलब दोस्तों इस समय अनअकैडमी ज्वाइन करने का बड़ा अच्छा मौका आपके पास है। अगर आप 12 महीने के लिए हमारा कोर्स ज्वाइन करते हैं तो आपकी फीस पड़ती है दो हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये दोस्तों, यानी करीब पच्चीस सौ रुपये दोस्तों। हाँ, और 24 मंथ के गाइस टू ट्रिपल नाइन, मतलब तीन हज़ार रुपये। तो गाइस नेक्स्ट ईयर आने वाला है और नेक्स्ट ईयर में आपको सारे एग्जाम देने हैं। एस बी आई क्लरिकल से स्टार्टिंग दोस्तों होगी, उसके बाद एल आई सी का एग्जाम आएगा, बहुत सारे एग्जाम्स आएंगे दोस्तों। अच्छा मौका है, बेहतर मौका है और आज लास्ट डेट है इसकी, तो आज आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। कैसे लेंगे, इस वीडियो के नीचे दोस्तों आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन, आप उस पर जाएंगे, लिंक मिल जाएगा, लिंक पे क्लिक करेंगे, सीधे हमारे कोर्स पर आएंगे। यहाँ पे हमारा कोड है AVP, ये कोड आप लगाएंगे और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। चलिए।
तो आज शुरू करते हैं आज की अपनी न्यूज़। और हमारे पास आज फिर से एक बार रैंकिंग, रिपोर्ट और इंडिसेस नहीं है, यानी काफ़ी लोग खुश होने वाले हैं कि सर कम पढ़ना पड़ेगा आज फिर हमें। तो हम गाइस शुरुआत करेंगे आज अपॉइंटमेंट से। तो कौन अपॉइंट हो रहा है, किस पोस्ट पे हो रहा है दोस्तों, उसकी हम बात करेंगे। तो पहली इंफॉर्मेशन दोस्तों जो हमारे पास आएगी वो आएगी इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट, और यहाँ पर हम बात करेंगे मेडागास्कर के दोस्तों, ठीक। सो गाइस एक पर्सन है, नाम इनका है एंड्री, एंड्री राजोएलिना, एंड्री राजोएलिना, देखो इनका नाम है दोस्तों, हाँ मेल है ये। नाम क्या है दोस्तों? Andry Rajoelina, re elected as the Madagascar president for the third term दोस्तों। तो एंड्री राजोएलिना ये अपने तीसरे कार्यकाल के लिए मेडागास्कर के राष्ट्रपति बने हैं दोस्तों। मेडागास्कर के प्रेसिडेंट की हम बात कर रहे हैं, थर्ड टर्म दोस्तों उनका है, नाम क्या है? एंड्री राजोएलिना। एंड्री राजोएलिना तीसरी बार बने हैं प्रेसिडेंट मेडागास्कर के दोस्तों। पूरी इंफॉर्मेशन देखिए यहाँ पर है, ठीक। गाइस नाम क्या है इनका? तो नाम है इनका एंड्री राजोएलिना, ये बने हैं president of the Madagascar for third term दोस्तों। इसके पहले गाइस इनके पास कौन कौन से टर्म थे? 2009 से लेकर 14 तक पहला टर्म दोस्तों, फर्स्ट टर्म, फिर 19 से लेकर 23 तक इनका दूसरा टर्म, और अब 23 के बाद इनका तीसरा टर्म शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने आपसे बात की है प्रेसिडेंट की बात की है, कंट्री कौन सी है? मेडागास्कर। नाम क्या है दोस्तों? एंड्री राजोएलिना, और ये तीसरी बार बने हैं राष्ट्रपति ऑफ द मेडागास्कर। तो ये हमारी पहली इंफॉर्मेशन गाइस थी। अब ये कहाँ पे है देश मेडागास्कर दोस्तों? तो अब ध्यान रखिए बेटा, यहाँ पे, यहाँ आपको अफ्रीका क्या है? अफ्रीका दोस्तों, है ना। तो बेटा अफ्रीका में यहाँ पर देखिए ये, ये मतलब ये आपका ये, ये देश है आपका मेडागास्कर दोस्तों, ठीक है। तो मेडागास्कर कहाँ पे एग्जिस्ट करता है ये भी देख लीजिए। ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिन्हें ज्योग्राफी का अता पता नहीं है, तो इसलिए भाई और, और सिंपल सी बात है, इस बार आपके ग्रामीण बैंक पीओ एग्जाम में पूछा भी था क्वेश्चन, आई थिंक पेरू पूछा था ना कि पेरू किसमें कहाँ पर आता है, तो भाई देख लो ऐसे ही, तो कहाँ पे मेडागास्कर एग्जिस्ट करता है वो भी हमने आपको दिखा दिया, ठीक है। तो एक ये हमारी पहली इंफॉर्मेशन थी गाइस जो हमने आपको बताई है। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, और यहाँ पे रिसेंट अपॉइंटमेंट अपॉइंटेड प्रेसिडेंट दोस्तों, जैसे गाइस हमने आपको पढ़ाया था ना मिस्टर जेवियर मिलेई, हाँ ये पॉइंट हुए अर्जेंटीना के प्रेसिडेंट दोस्तों, ठीक। डॉक्टर मोहम्मद मुइजू ये बने हैं आठवें president of the Maldives. Daniel Roy Noboa ये बने हैं इक्वाडोर के प्रेसिडेंट बने दोस्तों। जनरल ब्रीस ओलिगुई नुगियामा गैबून के दोस्तों, एंड थर्मन शनमुगरत्नम ये सिंगापुर के नौवें राष्ट्रपति दोस्तों बने। तो ये सब पॉइंट आपको पहले पढ़ाया गया है, रिवाइज करने के लिए है, ठीक है। आगे बढ़े तो ये गाइस हमारी पहली इंफॉर्मेशन थी, ये सब याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ेंगे भाई लोग और बात करेंगे आपसे दूसरे इंफॉर्मेशन की। मोजाम्बिक पूछा गया था, आई एम नॉट श्योर, कोई देश पूछा गया था, ठीक है। अच्छा आप लोग को याद है मोजाम्बिक। सो गाइस आज की हमारी दूसरी इंफॉर्मेशन देखिए, जो हमारा एक ही इंफॉर्मेशन थी हमारे पास। हाँ, अब हम बात करेंगे आज के हमारे दूसरे सेगमेंट की, जिसका नाम है बैंकिंग फाइनेंस एंड इकोनॉमी। दोस्तों इंफॉर्मेशन क्या है हम देखिए, इंफॉर्मेशन है एस एन पी। दोस्तों आपको ध्यान होगा, अगर आप मुझे काफी दिन से फॉलो करते हैं, मतलब पाँच छः महीने से, दोस्तों आपने देखा होगा इस, ये जो हमारा फाइनेंशियल ईयर है, जब ये स्टार्ट हो रहा था तो दुनिया की हर रेटिंग एजेंसीज ने भारत की ग्रोथ रेट को डाउन कर दिया था। तो मैंने आपसे बोला भी था, ये दिन याद कर लो, ये दिन याद कर लो मेरा स्टेटमेंट, आगे आने वाले टाइम पर ये सारी रेटिंग एजेंसीज भारत की ग्रोथ रेट को बढ़ाएंगे। आप देख लो भाई लोग, ठीक है। देखिए तो एस एन पी दोस्तों, तो Standard and Poor Global hike India financial year 24 GDP growth forecast by 40 basis point, 40 basis point बढ़ाकर 6.4% कर दिया है दोस्तों। हाँ, तो एस एन पी ने दोस्तों फाइनेंशियल ईयर 24 के लिए भारत की ग्रोथ रेट को 40 बेसिस पॉइंट बढ़ा दिया है और 6.4% कर दिया। देखिए दोस्तों कैसे, देखो भाई हम क्या बात कर रहे हैं, तो एस एन पी ग्लोबल रेटिंग, ठीक है, has raised India gross domestic product growth forecast for 23-24 दोस्तों by 40 basis point और कितना 6.4% फ्रॉम द 6% दोस्तों, ठीक। तो एस एन पी ग्लोबल ने भारत की growth rate for the financial year 23-24 40, 40 basis point बढ़ा दिया है, मतलब 6 से 6.4%। भाई 40 बेसिस पॉइंट काफी होता है, 40 बेसिस पॉइंट काफी दोस्तों होता है। आगे बढ़िए, और क्या बोला गया है दोस्तों, और क्या बोला गया है, but for the financial year 25, यानी अगले साल की बात हो रही है 24-25, India GDP growth projection has been reduce. देखो फिर रिड्यूस किया इन्होंने 6.4% फ्रॉम 6.9% दोस्तों। अच्छा फिर क्या बोला गया, लेकिन हम अगले जो हमारा आने वाला फाइनेंशियल ईयर है उसमें गाइस भारत की जो ग्रोथ रेट है वो पहले इन्होंने 6.9 बोला था, अब उसे कम करके 6.4 कर दिया है। यानी कि इस कहने का मतलब फाइनेंशियल ईयर 23-24 के लिए भी 6.4% एंड फाइनेंशियल ईयर 24-25 के लिए भी 6.4%, यानी दोनों फाइनेंशियल ईयर के लिए 6.4%। एक में दोस्तों बढ़ाया गया है 6 से 6.4% और एक में कम किया गया है 6.9 से 6.4% दोस्तों, यानी उधर 50 बेसिस पॉइंट कम किया गया है। आप देख लीजिए, ठीक है।
अब मैं फिर बोल रहा हूं, ये जो है ना ये ये फिर या ये ये फिर बढ़ाएंगे, देख लेना आप इसे। ऐसा क्यों दोस्तों? अच्छा ये बड़ी विचित्र बात है गाइस, ये बड़ा मतलब एक अचरज का विषय है। कोविड नाइन्टीन आने के बाद जो भारत का सपना था कि 2025 तक हमारी फाइव ट्रिलियन इकॉनमी होगी दोस्तों, लोग इस पर हंसी उड़ा रहे थे, अरे ऐसे कैसे हो जाएगा, कोविड नाइन्टीन आ गया था। और दोस्तों ये हमको भी बिलीव नहीं था। अभी कुछ दिन पहले की बात है यार, हमारी इकॉनमी 3.5 ट्रिलियन डॉलर थी, लेकिन दोस्तों नवंबर मंथ में हमने 4 ट्रिलियन डॉलर का आंकड़ा पार कर लिया है। यानी गाइस एक साल हमारे पास है अपने सपनों को पूरा करने का, मतलब भारत की इकॉनमी 5 ट्रिलियन डॉलर बनने की दोस्तों, और हम बड़ी तेजी से उस तरफ चल रहे हैं, है ना गाइस। तो ये चीज़ें हैं, आगे बढ़ते हैं भाई लोग। तो ये हमारी इंफॉर्मेशन दोस्तों, आगे बढ़ते हैं भाई। हाँ तो ये गाइस हमारी पहली इंफॉर्मेशन थी, आज की हमारी दूसरी इंफॉर्मेशन दोस्तों क्या लिखा बेटा? लिखा है सीडीएसएल, सीडीएसएल दोस्तों। हाँ आप जानते हैं इसके बारे में, सीडीएसएल, एनएसडीएल दोस्तों। कोई बात नहीं दोस्तों, आप लोग पैन कार्ड जानते हैं ना बेटा, पैन कार्ड, जो पैन कार्ड आपके पास आता है कहाँ से आता है? या तो बेटा उसे एनएसडीएल बनाता है या तो सीडीएसएल बनाता है। इन्हें बेटा हम क्या बोलते हैं? इन्हें हम बोलते हैं डिपॉजिटरी। क्या बोलते हैं बेटा? इन्हें हम बोलते हैं डिपॉजिटरी। ये कैसे काम करते हैं पहले समझ लेते हैं थोड़ा सा, थोड़ा टाइम चाहिए मुझे आपसे। देखिए दोस्तों, ये देखो सीडीएसएल गाइस, हाँ देखो बेटा कैसे काम करते हैं, ये क्या काम करते हैं दोस्तों। देखो for example guys, for example इन्हें हम क्या बोलते हैं बेटा? डिपॉजिटरी बोलते हैं, डिपॉजिटरीज, ठीक है। सुनो, जैसे गाइस मान लो ये मैं हूं दोस्तों, ठीक है गाइस, और ये पंडित ऋषभ गौतम है, ये है दोस्तों। अब गाइस मान लो कि पंडित ऋषभ गौतम ने मुझसे कुछ पैसे मांगे उधार, कुछ पैसे उधार मांगे। अब बेटा ये है मथुरा में दोस्तों, और मैं बेटा कहां पर हूं? नोएडा में दोस्तों। तो गाइस मुझे पैसा इनको देना है, मैं कैसे दूंगा बेटा, कैसे दूंगा बेटा? तो मैं दोस्तों अपने बैंक अकाउंट को लॉगिन करूंगा दोस्तों, और यहां से गाइस ऑनलाइन पैसा, ऑनलाइन पैसा बेटा मैं इनके बैंक में, जो इनका बैंक होगा, इनका जो अकाउंट होगा, वहां बेटा मैं ट्रांसफर कर दूंगा पैसा ना यहाँ पे दोस्तों, ठीक। और इनको बेटा पैसा मिल जाएगा। दोस्तों ध्यान देना, पहले मेरे पास हार्ड कैश होगा दोस्तों, उस हार्ड कैश को बेटा मैंने क्या अपने बैंक में जमा किया होगा, और फिर दोस्तों ये जो मेरा हार्ड कैश था ये ऑनलाइन फॉर्मेट में चेंज होकर यहां पहुंच गया दोस्तों। तो मेरा क्वेश्चन आपसे ये है दोस्तों कि हमारे देश में जो हमारा हार्ड कैश होता है उसे सॉफ्ट कैश में कन्वर्ट कौन करता है बेटा? तो आप बोलेंगे सर बैंक करते हैं, और सही बात है भाई, आपका जो हार्ड कैश है बेटा उसे सॉफ्ट में किसने कन्वर्ट किया? बैंक ने किया ना दोस्तों। यही सेम काम दोस्तों करते हैं बेटा ये लोग, एनएसडीएल, और आपका ये सीडीएसएल दोस्तों, यही काम ये लोग करते हैं दोस्तों। क्या काम करते हैं बेटा ये लोग? देखो दोस्तों गाइस पहले के टाइम पे क्या था बेटा, पहले के टाइम में चीजें दोस्तों क्या थी, ऑफलाइन थी। ऑफलाइन का मतलब गाइस, जैसे मान लीजिए दोस्तों आप किसी कंपनी का शेयर परचेस कर रहे हैं, आप किसी कंपनी का शेयर परचेस कर रहे हैं बेटा, तो भाई आप अगर किसी कंपनी का शेयर परचेस करते हैं दोस्तों तो आपको उसके बदले मिलता है सर्टिफिकेट यानी प्रूफ दोस्तों। मतलब पहले ऑफ, पहले चीजें ऑफलाइन थी, आप गए मुंबई, आपने शेयर परचेस किया तो बेटा आपको उसका मिल गया सर्टिफिकेट मिल गया बेटा। लेकिन दोस्तों अब ऑनलाइन हो गया है, आप घर बैठे बैठे किसी कंपनी का शेयर परचेस करेंगे बेटा तो वो जो सर्टिफिकेट है दोस्तों ये गाइस क्या होगा, ये ऑनलाइन फॉर्म में कन्वर्ट होकर आपके डीमैट अकाउंट में जमा हो जाएगा दोस्तों। अब क्वेश्चन ये बनता है गाइस कि जो आपके शेयर का सर्टिफिकेट था इसे ऑफलाइन से ऑफलाइन में कन्वर्ट कौन करता है बेटा, तो यही करते हैं दोस्तों। जैसे फॉर एग्जांपल गाइस देखो दोस्तों, मान लो आपने रिलायंस कंपनी का दोस्तों आपने शेयर परचेस किया, ठीक है, तो बेटा आपने परचेस किया शेयर, तो बेटा रिलायंस कंपनी आपको देगी सर्टिफिकेट दोस्तों, लेकिन ये आपको नहीं देगी, ये ऑफलाइन सर्टिफिकेट दोस्तों ये जाता है इनके पास दोस्तों। अब बेटा ये इसको ऑनलाइन फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे और फिर बेटा ये आपके डीमैट अकाउंट में ये यहाँ पे जमा दोस्तों हो जाता है। तो गाइस कहने का मतलब क्या हुआ, कहने का मतलब ये है कि आज के टाइम पे दोस्तों जितने भी सर्टिफिकेट होते हैं सर्टिफिकेट, इन्हें ऑफलाइन से ऑनलाइन कन्वर्ट करना मेन काम इनका ये होता है। इन्हें बेटा हम क्या बोलते हैं, डिपॉजिटरीज। तो ये काम तो इनका होता ही है दोस्तों, लेकिन इसके अलावा गाइस ये लोग बेटा पैन कार्ड भी बनाते हैं आपका, ये आपका पैन कार्ड भी बनाते हैं दोस्तों, ठीक है। तो क्या न्यूज है वो देखिए दोस्तों, बेटा क्या लिखा हुआ है, तो CDSL become the first listed depository to register more than 10 crore demat account दोस्तों। और दोस्तों ये आपका डीमैट भी खोलते हैं दोस्तों, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या हुआ, यहां पर वही हम बात कर रहे हैं कि सीडीएसएल बेटा ये 10 करोड़ से अधिक डीमैट अकाउंट पंजीकृत करने वाली पहली सूचीबद्ध डिपॉजिटरी बन गई दोस्तों, ठीक है। तो ये न्यूज है मेरे ख्याल से गाइस, अभी आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर थोड़ा हो रहा होगा कि क्या काम इनका है दोस्तों। हाँ वही, अ, यहाँ ऋषभ बोल रहे हैं कि पैन कार्ड के ऊपर भी, हाँ वही मैं बोल रहा हूँ, इनका काम पैन कार्ड का भी है दोस्तों, इनका काम डीमैट अकाउंट का भी है, और इनका मेन काम है conversion of your hard certificate in the soft certificate दोस्तों, ठीक है। तो ये मैंने इसीलिए पूरी कहानी आपको समझाई है, थोड़ा टाइम जाएगा लेकिन आपको सीखने का मौका मिलेगा दोस्तों। नॉलेज इज वेरी एसेंशियल आज के टाइम पे दोस्तों, है ना। चलिए अब देखिए बेटा क्या बोला गया दोस्तों, क्या बोला गया, तो क्या इंफॉर्मेशन गाइस है, फुल फॉर्म देखिए, central sorry.
Central depository services limited, CDSL दोस्तों। हाँ, तो बेटा सीडीएसएल जो है ये become the first Indian depository, ठीक, to hold 10 CR active dematerialisation account दोस्तों। डीमैट का फुल फॉर्म ही होता है। तो भाई कहने का बेटा मतलब क्या है कि सीडीएसएल हमारे देश की पहली भारतीय डिपॉजिटरी बेटा बन गई है जिसके पास 10 करोड़ एक्टिव डीमैट अकाउंट है दोस्तों, जिसके पास 10 करोड़ एक्टिव डीमैट अकाउंट है दोस्तों, ठीक है। और देखिए क्या बोला गया, तो CDSL attain this position by the surpassing the NSDL दोस्तों, यानी बेटा सीडीएसएल ने एनएसडीएल को छोड़ दिया पीछे। एनएसडीएल ये देखिए दोस्तों, इनका भी सेम वही काम है दोस्तों। तो सीडीएसएल ने एनएसडीएल को छोड़ दिया है पीछे, तो एक पॉइंट हमारे पास ये दोस्तों, क्लियर। देख लो भाई लोग, एनएसडीएल आप पहली बार नाम नहीं सुन रहे हो, एनएसडीएल का अपना पेमेंट बैंक भी है, एनएसडीएल पेमेंट बैंक हमारे देश का सबसे नया पेमेंट बैंक दोस्तों, ठीक है। तो एक पॉइंट दोस्तों ये था जो हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया। आई होप कि आपको नॉलेज मिल गई। चलो भाई लोग आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हाँ आगे बढ़ते हैं सीडीएसएल गाइस। हाँ तो बेटा सीडीएसएल का फुल फॉर्म पढ़ लीजिएगा। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में है दोस्तों। Nehal Vora is the MD CEO, Nehal Vora is the MD CEO. Establishment year फरवरी 1999 दोस्तों। अच्छा, हमारे दोस्तों क्लास में बहुत सारे नए बच्चे आ रहे हैं आजकल, चाहे हमारी सीए क्लास हो, चाहे हमारी एमसी क्लास हो, चाहे हमारी पेड क्लास हो। ऐसे बहुत सारे बच्चों के मैसेज आ रहे हैं दोस्तों जो कि पूछते हैं कि कैसे जीए पढ़ें। अब चूंकि थोड़ा तबीयत मेरी ठीक नहीं है तो मैं सबको रिप्लाई कर भी नहीं पाता हूँ। सो गाइज आप लोग के लिए आज दिन में 2 बजे 2 पीएम पे अनअकैडमी स्पेशल पे दोस्तों हम यहाँ पर टिप्स और स्ट्रेटजीज की बात करने वाले हैं, ठीक है, जीए की दोस्तों। इसमें आपको सिलेबस की हम बात करेंगे, कट ऑफ क्या जाती है, कितने क्वेश्चंस बनते हैं, कैसे पढ़ना चाहिए। इसके अलावा गाइस इसके साथ मैथ, रीजनिंग और इंग्लिश हम कैसे पढ़े, भाई मैं भी एग्जाम क्वालिफाई कर चुका हूँ, तो ये सब गाइडेंस मैं आपको दे सकता हूँ अच्छे से। तो दिन के 2 बजे अनअकैडमी स्पेशल पे क्लास आपको मिलेगी दोस्तों, लिंक मैं उसका अभी भेज दूंगा टेलीग्राम पे। तो जो नए बच्चे हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ, वो लोग आकर यहाँ पर मुझसे गाइडेंस ले सकते हैं। जो हमारे पुराने चावल हैं वो अपना टाइम खराब नहीं करेंगे, ठीक दोस्तों। चलिए तो ये इन्फॉर्मेशन देख लीजिएगा, सारे नए बच्चों की हम बात कर रहे हैं जो बिल्कुल फ्रेशर बच्चे हैं, ठीक है दोस्तों। चलो आगे बढ़ते हैं भाई लोग। तो दोस्तों यहाँ पर हम क्या बात कर रहे थे, सीडीएसएल की। ये पहली डिपॉजिट बनी बेटा जिसके पास 10 करोड़ एक्टिव अकाउंट है डीमैट के। सो गाइस यहाँ पे हम क्या बात करेंगे, recent first in India in terms of the bank and the financial institution. जैसे guys for example HSBC India दोस्तों, ठीक, पहला फॉरेन का बैंक दोस्तों in India to offer electronic bank guarantee, ये मैंने पढ़ाया आपको। पहला फॉरेन का बैंक जिसने भारत में इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी शुरू की है, एचएसबीसी इंडिया दोस्तों। India first life insurance company दोस्तों, ये भारत की पहली लाइफ इंश्योरेंस कंपनी बनी है in India to receive GIFT City IFSC registration दोस्तों।
ठीक है, एस्क्रो पे भारत का पहला first digital escrow authorization from IFSC GIFT City दोस्तों। रेस्पेक्ट डॉट एआई वर्ल्ड का पहला AI integrated crypto wallet. Axis Bank and five, ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ भी चुका है इस बार, to launch India first numberless credit card. And Yes Bank, Yes Bank first bank in India to issue on ONDC network gift card दोस्तों। तो ये तो क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ भी चुका है, तो ये सारे पॉइंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है दोस्तों। ठीक है, देख लीजिए आप लोग। ठीक है, तो एक पॉइंट हमने आपको समझा दिया दोस्तों, आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे आपसे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की दोस्तों। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन क्या है दोस्तों? तो नेक्स्ट इंफॉर्मेशन है एनपीसीआई की, National Payment Corporation of India, NPCI. हाँ, तो NPCI instruct payment application to deactivate inactive UPI ID by December 31 2023 दोस्तों। ठीक है इस, तो गाइस क्या मतलब है कि एनपीसीआई ने हमारे देश में जो थर्ड पार्टी कंपनी है, फॉर एग्जांपल जैसे अमेजन हो गया, व्हाट्सएप हो गया, या गाइस जो कंपनी है एप्लीकेशन वाली, फोन पे हो गया, जी पे हो गया, या बैंक हो गया, तो इनसे एनपीसीआई ने बोला दोस्तों भाई आप लोग के पास जो डीएक्टिवेट, जो वो जो डीएक्टिवेट इन, मतलब इनएक्टिव वो है आईडी है यूपीआई की, तो उसको आप लोग बंद कर दिए गए, उसको आप लोग बंद कर दीजिए। और बंद करने का टाइम पीरियड है दिसंबर 31 23 दोस्तों। ठीक है, देखिए क्या इंफॉर्मेशन है वो देखिए, तो क्या बात यहाँ पे हो रही है दोस्तों। हाँ, तो National Payment Corporation of India ने ठीक डायरेक्शन दिया है ऑल थर्ड पार्टी एप्लीकेशन दोस्तों। हाँ, थर्ड पार्टी का मतलब बेटा क्या हुआ, जैसे अमेजन हो गया, व्हाट्सएप हो गया, ये सब थर्ड पार्टी तो ठीक। एंड पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर, जैसे भाई फॉर एग्जांपल यहां पर हम बात करते हैं फोन पे की, जी पे की, या किसी बैंक की हम बात कर ले लो की, ठीक। कहने का मतलब जहां जहां से आपको यूपीआई सर्विस मिलती है, ठीक है। देखिए to de to deactivate all UPI ID that have remained inactive for a period of 1 year और मोर दोस्तों, ठीक। तो एनपीसीआई ने बोला है सारे बैंकों से, सारे कंपनियों से कि भाई आप लोग डीएक्टिवेट कर दीजिए अपनी उन सारी यूपीआई आईडीज को जो एक साल से इनएक्टिव हैं दोस्तों, जो एक साल से या उससे ज्यादा इनएक्टिव हैं, तो उन्हें डीएक्टिवेट कर दीजिए, ठीक। और इसका एक टाइम पीरियड भी है दोस्तों, क्या है, this measures is to be implemented by December 31 23 दोस्तों। यानी गाइस ये उपाय 31 दिसंबर 20 तक लागू किया जाना है, तो ये एनपीसीआई ने बोला है, देख लीजिएगा, ठीक है।
क्लियर भाई लोग, बहुत सिंपल सी इंफॉर्मेशन है। तो एनपीसीआई ने हमारे देश में जो भी बैंक हैं या कंपनीज हैं जो भी आपको यूपीआई सर्विस देती हैं उन्हें डायरेक्शन दिया है कि ऐसी यूपीआई आईडी जो एक साल या उससे ज़्यादा आपके यहाँ डीएक्टिवेट पड़ी हुई हैं उन्हें आप लोग, जो इनएक्टिव पड़ी हुई हैं उन्हें आप लोग डीएक्टिवेट कर दीजिए। और इसका टाइम पीरियड होगा 31 दिसंबर 23 दोस्तों। तो ये पॉइंट हमारे सामने हो गया। आगे बढ़ते हैं भाई लोग और बात करेंगे आपसे अबाउट द एनपीसीआई। एनपीसीआई हाँ, एस्टैब्लिशमेंट ईयर 2008, ठीक, headquarter Mumbai, Dilip Asbe is the MD and the CEO दोस्तों एनपीसीआई के। हाँ, तो ये सब पॉइंट ध्यान दो, ये सब आता है एग्जाम में, ये केवल ऐसे नहीं पढ़ाते कि यार एनपीसीआई देखने से पढ़ाने क्या होता है, ठीक है। तो एक पॉइंट हमारे सामने ये हो गया है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, चलो ये हमारी न्यूज नंबर थ्री थी गाइस। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे रिवीजन पॉइंट हमारे पास है। देखो, the NPCI signed an agreement with the Al Etihad payment of the UAE दोस्तों। तो एनपीसीआई ने गाइस क्या किया था, यूएई की जो पेमेंट कंपनी है अल एतिहाद, इनके साथ एग्रीमेंट किया था। Al Etihad payment of the UAE, of the UAE, ठीक है, इसे याद रखिएगा, Al Etihad payment of the UAE, इनके साथ एग्रीमेंट हुआ था गाइस, ताकि हमारे जो क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शंस हैं वो आगे बढ़े, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई लोग, एक और भी है दोस्तों, देखिए देखिए तो NPCI Bharat bill pay limited, ठीक है, और एक्सिस बैंक दोस्तों, इन्होंने मिलकर लॉन्च किया था दोस्तों क्या, अपना बिजनेस टू बिजनेस कैटेगरी, ठीक। देख लो भाई लोग, तो NPCI Bharat bill pay limited has partnered with the Axis Bank to launch its services under the business to business category to provide business value added. ठीक है भाई, देख लेना अभी दोस्तों, ये सब पॉइंट आपके एग्जाम के लिए जरूरी हैं, ठीक है। चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हाँ आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे न्यूज नंबर नेक्स्ट न्यूज की हमारी दोस्तों। अब बेटा नेक्स्ट न्यूज क्या देखिए दोस्तों, तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कमेटी की दोस्तों। हाँ देखो क्या लिखा है, आईआरडीएआई, यानी गाइस इंश्योरेंस कंपनी के पापा आईआरडीएआई। तो IRDAI setup 11 member task force to examine to examine the impact of the DPDP act. अब ये क्या है दोस्तों, ये डीपीडीपी एक्ट क्या होता है हमेशा समझना पड़ेगा। हाँ तो अभी हमें ये केवल क्लियर हो रहा है कि इरडा ने एक कमेटी बनाई है जिसमें 11 मेंबर होंगे और इस कमेटी का काम होगा टू एग्जामिन, एग्जामिन करना दोस्तों क्या, examine the impact of the DPDP act. अब ये डीपीडीपी एक्ट क्या है दोस्तों, आगे देखिए क्या बोला गया है। देखिए दोस्तों, तो बेटा इरडा ने कमेटी बनाई है ना, कमेटी, कमेटी टास्क मतलब वही एक सेम चीज है, task force to examine the implications of the digital personal data protection act दोस्तों, digital personal data protection act, digital personal data protection act 2023।
Digital personal data protection act 2023। भाई भाई तो सिंपल सी बात है, आप लोगों को बेटा पता है कि कितने आसानी से हम लोग का डिजिटल इंफॉर्मेशन शेयर किया जाता है दोस्तों। बहुत सिंपल सी बात है ना। जैसे गाइस फॉर एग्जांपल अभी एक काम करो, आप गूगल पे जाओ और आप सर्च कर दो, कोई आर्टिकल सर्च कर लो अमेजन या किसी भी देखो, और फिर गाइस आप एफ बी पे आ जाओ, वहां पर आपको उसके ऐड दिखने शुरू हो जाते हैं। किसी और सोशल मीडिया वहां पर ऐड दिखने जाते हैं गाइस। इसका मतलब कि आप क्या सर्च कर रहे हैं ये भी डेटा शेयर की जाती है दोस्तों। ऐसी बहुत सारी कंपनी है जिन पर ये आरोप लगते हैं कि कस्टमर का डेटा बेच दिया इन्होंने, है ना गाइस, और ये होता है, आपको पता है। सो गाइस हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस पर काफी ज्यादा चिंतित है। तो हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आपके लिए डीपीडीपी एक्ट लॉन्च किया, यानी digital personal data protection act. यानी एक कस्टमर जो है, अब वो कस्टमर किसी का भी हो, उसका डिजिटल डेटा जो है ये शेयर कैसे होना चाहिए। अब भाई सिंपल सी बात है, इंश्योरेंस कंपनी को भी भाई आपका डेटा चाहिए होता है। अब आपका डेटा लीगली कैसे उन्हें मिलेगा, तो इसे एग्जामिन करने के लिए गाइस, हाँ देखो, तो form by the insurance regulatory and development authority of India दोस्तों। तो बेटा इरडा ने एक टास्क फोर्स बनाया है जिसका काम है एग्जामिन करना the implication, the implication of the digital personal data protection act 23। यानी गाइस ये जो एक्ट है इसका क्या इंपैक्ट पड़ रहा है कस्टमर की लाइफ पर, उसको एग्जामिन करना ये काम होगा बेटा इस कमेटी का। फिर समझ लो, इरडा ने एक टास्क फोर्स बनाया है जिसका काम है to examine the implication of the digital digital personal data protection act 23। ठीक है, इस इरडा ने बनाया, इसमें 11 मेंबर दोस्तों होंगे। ठीक, chaired by the Randeep Singh Jagpal, Randeep Singh Jagpal executive director of the IRDA दोस्तों। ठीक है, report submission within a period of 1 month from the issuance of the order दोस्तों, यानी एक मंथ के अंदर अंदर आपको रिपोर्ट सबमिट करनी है इरडा के पास दोस्तों। ठीक है, तो digital personal data protection act, digital personal data protection act के इंप्लीकेशन को एग्जामिन करने की बात दोस्तों ने, क्लियर। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग इंश्योरेंस की बात कर रहे थे, तो इंश्योरेंस में गाइस हमने बात की इरडा की और हमने बात की यहाँ पर एक कमेटी की बात की, एक टास्क फोर्स की बात की। तो ये पॉइंट आपके सामने दोस्तों हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे दोस्तों, आगे बढ़ेंगे भाई लोग और बात करेंगे आपसे इरडा के बारे में। तो इरडा का हेडक्वार्टर हैदराबाद में है दोस्तों, चेयरमैन देबाशीष पांडा दोस्तों। हाँ, एस्टैब्लिशमेंट ईयर 1999 दोस्तों। एक बात और है, बारह बज के पांच मिनट से दोस्तों, आज, आज से बारह बजे से हमारा पेड कोर्स शुरू हो रहा है बेटा State Bank of India clerical के लिए। ठीक है, हमारी प्रोफाइल पर आपको कोर्स मिल जाएगा जहां से हम आज से शुरू कर रहे हैं।
इस कोर्स में current affairs भी है, बैंकिंग भी है दोस्तों। तो ऐसा लोग बच्चे करते हैं कि बहुत बाद में आप कोर्स ज्वाइन करते हैं, जिससे आपको दिक्कत होती है। तो आज से क्लास हमारी शुरू हो जाएगी, हाँ ध्यान देना इस चीज़ को। चलिए आगे बढ़ेंगे भाई लोग और बात करते हैं आपसे recent committee form by IRDA. तो रिसेंटली में इरडा ने कौन कौन सी कमेटी बनाई, देखिए पहली committee standing committee on the cyber security, इसको लीड कर रहे हैं दोस्तों मिस्टर पी एस जगन्नाथन। दूसरा committee for plain language for the policy wording, याद है ना, chaired by the mister L Viswanathan दोस्तों। और तीसरा बेटा क्या, panel to suggest step to increase the participation of bank for easy availability of insurance product across the country, lead by the J Meena Kumari दोस्तों। ये सब इरडा ने रिसेंटली कमेटी बनाई है अभी, ये सब भी आपको पढ़ना है, ये बड़ी अच्छी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, ठीक है, इसे याद कर लीजिएगा सब लोग। तो इरडा ने रिसेंटली में कौन कौन सी कमेटी बनाई है उसके रिवीजन पॉइंट यहां पर आपके सामने है, ठीक है। आगे बढ़े दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपसे नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की। देखिए नेक्स्ट इंफॉर्मेशन कौन सी हमारी आएगी, तो गाइस हमने आपसे बात कर लिया है अपॉइंटमेंट की और हमने आपसे बात कर लिया दोस्तों दोस्तों बैंकिंग फाइनेंस की। अभी दोस्तों हम बात करेंगे आपसे एग्रीमेंट और एमओयूज की दोस्तों, हाँ, जहां पर हमारे पास आपके लिए पहली इंफॉर्मेशन क्या है, देखिए दोस्तों पहली इंफॉर्मेशन अमेजॉन इंडिया, ठीक है, और ए आई सी टी ई, ठीक है, अमेजॉन इंडिया ने और A I C T E join for skill development of women's tech student दोस्तों। ए आई सी टी दोस्तों, ये जो आपका ऑल इंडिया टेक्निकल कॉलेज नहीं होता है, जैसे अगर आपने एम बी ए किया है, बीटेक किया है, एम सी ए किया है, तो जो हमारे कॉलेज होते हैं बेटा वो यहीं से एफिलिएट होते हैं ना, ए आई सी टी, ठीक है। तो अमेजन इंडिया और ए आई सी टी, ए आई सी टी इनके बीच में एग्रीमेंट साइन हुआ है for skill development of women tech student दोस्तों। मतलब ऐसी महिलाएं या बच्चियां या औरतें मतलब जो टेक स्टूडेंट है दोस्तों, जिन्होंने बीटेक बीटेक किया है उनके लिए है दोस्तों ये अमेजन इंडिया और दोस्तों ए आई सी टी इनके बीच में एग्रीमेंट साइन हुआ है for the skill development of women tech student, of women tech student, ठीक है। देखिए दोस्तों क्या इंफॉर्मेशन है, देखिए एग्रीमेंट गाइस, हाँ, तो अमेजन इंडिया की बात कर रहे हैं और all India council for technical education बात कर रहे हैं दोस्तों, हाँ, Amazon India and all India council for technical education, Amazon India and all India council for technical education, इनके बीच में एग्रीमेंट साइन हुआ है। क्यों दोस्तों? To extend its initiative Amazon wow, मतलब वुमेन फॉर, अच्छा मतलब देखो, to extend its initiative Amazon W O W मतलब women of the world guys. देखो बात समझना दोस्तों, अमेजन ने पूरे दुनिया में जो महिलाएं दोस्तों हैं इनके स्किल को प्रमोट करने के लिए डब्ल्यू ओ डब्ल्यू लॉन्च किया पूरे दुनिया में दोस्तों। इसका बेटा नाम क्या है? Women of the world, women of the world दोस्तों। हाँ, तो यही इनिशिएटिव भारत में भी आया है। अमेजन इंडिया ने हमारे देश में all India council for technical education से एग्रीमेंट साइन किया है। क्यों किया बेटा? क्योंकि पूरी दुनिया में जो अमेजन है ये दोस्तों अमेजन डब्ल्यू डब्ल्यू मतलब वुमेन ऑफ द वर्ल्ड चला रहा है। अब क्या इसके पीछे बेटा ऑब्जेक्टिव है वो देखिए, क्या ऑब्जेक्टिव है देखो, क्या बोल रहे हैं, the eligible candidate are any women student who is currently pursuing a 4 year BTech और बी और 2 ईयर एमसीए, एमटेक और एमई प्रोग्राम और फाइव और, और 5 ईयर ड्यूअल डिग्री दोस्तों। इसका बेटा मतलब क्या हुआ कि ये उन बच्चियों के लिए है जो कि अभी या तो बीटेक कर रही हैं 4 साल का, या बी कर रही है 4 साल का, या 2 साल का, अ, एमसीए कर रही हैं, एमटेक कर रही हैं, एमई कर रही हैं, या गाइस ये क्या कर रही हैं, ड्यूअल डिग्री दोस्तों, जो नहीं एक साथ होता है, मतलब बीटेक और एमटेक साथ हो गया वो वाला 5 साल कोर्स। तो ये सब उनके लिए है, मतलब वही बच्चियां जो इस कोर्स में एनरोल है उनको ही अमेजन ये स्किल ट्रेनिंग देगा दोस्तों। तो यहाँ पे इन्फॉर्मेशन खत्म हो जाएगी, लेकिन फिर से आप लोग समझ लो क्या इन्फॉर्मेशन है। तो अमेजन इंडिया और ए आई सी टी इनके बीच में एग्रीमेंट साइन हुआ है दोस्तों। एग्रीमेंट साइन क्यों हुआ है? क्योंकि अमेजन ने डब्ल्यू ओ डब्ल्यू लॉन्च किया पूरी दुनिया में, वुमेन ऑफ द वर्ल्ड, जिसके तहत बच्चियां जो जो मतलब जो कि कोर्स करें टेक्निकल, तो उनको बेटा यहाँ पे स्किल ट्रेनिंग कराई जाएगी। तो एक पॉइंट हमारे सामने है, ठीक है, देख लीजिए आप लोग भी। तो बच्चियां जो बीटेक कर रही हैं या, अ, बी कर रही हैं या एमसीए, एमटेक और एमई कर रही हैं या 5 साल वाला कोर्स कर रही हैं ड्यूअल वाला, ठीक है। तो एक पॉइंट हमारा ये हो गया। आगे बढ़ेंगे भाई लोग। ए आई सी टी दोस्तों, इसका एस्टेब्लिशमेंट ईयर है 1945, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली एंड चेयरमैन है टी जी सीताराम दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट क्या है दोस्तों? नेक्स्ट पॉइंट हम बात करेंगे मर्जर एक्विजिशन की दोस्तों। तो मर्जर एक्विजिशन में गाइस हम लोग बात करने वाले हैं पेटीएम कंपनी की दोस्तों। हाँ, पेटीएम कंपनी दोस्तों, पेटीएम कंपनी आप लोग जानते हैं आज के टाइम पर पेटीएम कंपनी के हालात अच्छे नहीं चल रहे हैं दोस्तों। एक्चुअली पेटीएम कंपनी की जो मेन कंपनी है, जो पेरेंट कंपनी है, उसका नाम दोस्तों क्या है, 197 कम्युनिकेशन है ना गाइस। तो ये कंपनी आजकल ठीक चल नहीं रही है क्योंकि इनका बिजनेस मॉडल थोड़ा सा ओल्ड हो चुका है दोस्तों। जब इनके कॉम्पिटिटर फोन पे दोस्तों या जीपे नहीं थे तब भी ये चार्ज ले रहे थे, और बाद में क्या बेटा हुआ, जब जीपे आ गया, फोन पे आ गया, इन्होंने चार्ज बंद तो किया, लेकिन दोस्तों आपके बहुत सारे जो बिजनेस थे वो चार्ज से चल रहे थे। तो पेटीएम कंपनी को यहाँ से लॉस होना शुरू हुआ दोस्तों, और पेटीएम कंपनी अपने आप को चेंज नहीं कर पा रही है। अब इसका क्या दिक्कत है बेटा वो देखिए, हम क्या बात कर रहे हैं दोस्तों। बर्कशायर हैथवे जानते हैं बेटा आप?
बर्कशायर हैथवे एक बहुत बड़ी कंपनी दोस्तों। आ, मेरे ख्याल से गाइस आपने नाम सुना होगा वॉरेन बफेट का। वॉरेन बफेट दुनिया के सबसे बड़े इन्वेस्टर और टॉप अमीर में ही आते हैं दोस्तों यहाँ के। तो बर्कशायर हैथवे दोस्तों ये इन्हीं कंपनी है, ठीक है, वॉरेन बफेट की। तो Berkshire Hathaway sell its entire 2.46% stake in the Paytm for rupees 1371 crore दोस्तों, ठीक है। तो बर्कशायर हैथवे जो है बेटा ये पेटीएम में अपना पूरा शेयर जो है कितना two point four, two point four six percent ये दोस्तों बेच रहे हैं तेरह सौ इकहत्तर करोड़ में दोस्तों, one three seven one C R, one three seven one C R में गाइस। हाँ पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे देखिए क्या बात हो रही है गाइस, देखिए। तो Berkshire Hathaway incorporation an American diversified multinational holding company lead by the Warren Buffett दोस्तों। तो ये पूरा पढ़ना नहीं आपको इस तरह से, बस कंपनी का नाम याद रखिए। बर्कशायर हैथवे बेटा जिसे लीड करते हैं वॉरेन बफेट, ये दोस्तों 2.46% शेयर अपने इंटायर शेयर अपने ये बेच रहे हैं इन द 197 कम्युनिकेशन, ठीक, the parent company of the fintech company Paytm दोस्तों, ठीक है। तो ये हमारी इंफॉर्मेशन है। तो बर्कशायर हैथवे जिन्हें लीड करते हैं वॉरेन बफेट, तो ये अपने इंटायर 2.46% शेयर जो है ये 197 कम्युनिकेशन बोल लीजिए, पेटीएम बोल लीजिए, उसमें सेल कर रहे हैं। कितने में? 137 सीआर, यहाँ लिखा है अमाउंट ये, हाँ 137 सीआर दोस्तों, हाँ देख लीजिए, ठीक। तो it is sold for rupees 137 CR in a bulk deal on the NSE दोस्तों, यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर ये बेचेंगे दोस्तों। कौन सा मार्केट है? नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, 137 सीआर। तो एक पॉइंट ये आज का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट में से ये है दोस्तों, ठीक है। ये न्यूज देखने में छोटी आपको लग रही है बट ये बहुत बड़ी न्यूज है। इसके इंप्लीकेशंस दोस्तों बहुत आगे, मतलब मैंने क्या बोला पहले, कुछ दिन पहले की बात है, जैक मा ने भी अपने शेयर बेच दिए थे। तो बड़े-बड़े इन्वेस्टर जो कि पैसा अपना लगाए थे पेटीएम में, वो पेटीएम से अपने हाथ खींच रहे हैं पीछे। यानी आगे आने वाले टाइम पे दोस्तों अगर इन्हें कोई इन्वेस्टर मिल गया बड़ा तो ठीक है, नहीं तो कंपनी बिकने वाली है। आप लिख लीजिए फिर से मेरी बात, और मेरी भविष्यवाणी कोई गलत नहीं आती कभी, ठीक है गाइस। आगे बढ़ेंगे दोस्तों और बात करेंगे आपसे नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन की guys. Next information national level information की दोस्तों बात करेंगे। अपॉइंटमेंट हो गया, बैंकिंग फाइनेंस हो गया, एग्रीमेंट यूज, मर्जर एक्विजिशन। अब दोस्तों नेशनल न्यूज दोस्तों, नेशनल न्यूज में हमारे पास आपके लिए इंफॉर्मेशन क्या है दोस्तों, देखिए यहाँ बेटा हम क्या बात कर रहे हैं, यहाँ पर हम women and child development minister की बात कर रहे हैं। तो women and child development minister launch anganwadi, anganwadi protocol for divyang children दोस्तों, ठीक, आंगनवाड़ी प्रोटोकॉल फॉर दिव्यांग चिल्ड्रन दोस्तों। एक्चुअली गाइस दिव्यांग का मतलब जानते हैं आप लोग, है ना दोस्तों। हमारे देश में या पूरे दुनिया में, अ, जहां थोड़ी गरीबी है दोस्तों, वहां क्या है कि बहुत सारे बच्चे जन्म से दिव्यांग नहीं होते, वो दिव्यांग हो जाते हैं बेटा ड्यू टू मतलब उन्हें चीज़ें ठीक से मिल नहीं पाती, न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन ठीक से मिल नहीं पाता है या पोलियो ड्रॉप मिल नहीं पाई दोस्तों, है ना। तो कहने का मतलब ऐसे बहुत सारे बच्चे होते हैं जिन्हें आप दिव्यांग होने से बचा सकते हैं, लेकिन इन बच्चों की इंफॉर्मेशन हमारी गवर्नमेंट के पास कैसे पहुंचे दोस्तों? हाँ ठीक है, अगर मान लो बच्चे, अ, कहीं किसी को-, स्कूल में पढ़ते हैं मतलब, तो वहाँ की टीचर देख सकती हैं दोस्तों, है ना। लेकिन कुछ बच्चे गरीब होते हैं जो कि स्कूल अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, तो जब वो स्कूल जाएंगे नहीं बेटा, और उनके पेरेंट्स बेटा लेबर मजदूर क्लास के लोग हैं, उनके पास अपने बच्चों के लिए समय नहीं, तो कैसे कोई उनको देखे बेटा कि कैसे ये, ये कैसे मतलब प्रोटेक्ट कर रहे हैं दोस्तों, है ना। तो बेटा हमारे आपके देश में और शहरों में आंगनबाड़ी होती है। आंगनबाड़ी बेटा जहां पर बच्चों को फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाया जाता है और इवन दोस्तों उनको मिड डे मील और ये बिस्किट मिलते रहते हैं दोस्तों, है ना। मुझे याद है हमारे मिर्ज़ापुर में हमारे गली में एक आंगनबाड़ी थी, तो हम लोग कहीं पढ़ने जाए वहाँ पे पढ़ने, जब हमें मालूम था कि ये टाइम मिलता है बिस्किट का, तो वहाँ पहुँच जाए हम लोग शाम को चार बार बजे, तो बिस्किट मिले हम लोग को, टॉफ़ी मिले हम लोग को, है ना। तो आंगनबाड़ी है दोस्तों। तो हमारी जो women child and development ministry है बेटा, उसका कहना क्या है कि आंगनबाड़ी में जो का-, जो महिलाएं काम करती हैं, ये आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप भी जो बच्चे आते हैं आपके पास उनको आप देखें, वॉच करें। यहां से भी हमें इंफॉर्मेशन मिल सकती है कि बच्चे क्या दिव्यांग तो नहीं हो रहे हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों अब ये क्या पूरी इंफॉर्मेशन है, मैंने इसीलिए पूरी कहानी समझाई कि ये न्यूज़ आपको ऐसे क्लियर नहीं हो पाएगी, आपको इसके पीछे कहानी समझनी पड़ेगी, बैकग्राउंड तो समझ जाएंगे आप, ठीक है। देखिए तो women and child development minister launches anganwadi protocol for divyang children दोस्तों, आंगनवाड़ी प्रोटोकॉल फॉर दिव्यांग चिल्ड्रन, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पे हम क्या बात कर रहे हैं, तो our union minister for women and child development Smriti Irani ji launch the national outreach programme दोस्तों, ठीक है, on anganwadi protocol for divyang children दोस्तों। ये है बस, यही पढ़ना है बेटा आपको, बस ये, ये anganwadi protocol for divyang children, anganwadi protocol for divyang children, anganwadi protocol for divyang children, ठीक है। आगे देखिए, the anganwadi workers will help in the screening of children for identifying any kind of disability. दोस्तों देखो मैंने क्या बोला था, तो बेटा जो आंगन, अरे एक मिनट, एक मिनट, अरे ओ, एक मिनट बस, एक मिनट, एक मिनट।
अरे बाप रे, जॉइंट का पेन, अरे वो है ना डेंगू है ना मुझे, तो क्या है कि जॉइंट में पेन है पूरा, तो अभी वो थोड़ा सा दर्द, मतलब मैं इसीलिए बहुत संभल के शूज़ पहन के पढ़ा रहा हूँ, लेकिन वो दर्द तो है ही है। ठीक है, द आंगनवाड़ी वर्कर, <laughs> तुम अभी क्या ही सोच रहे हो मेरे बारे में यार, नस नहीं चढ़ी है बेटा, आप लोग को पता नहीं क्या। ठीक, देखिए the anganwadi worker will help in the screening of children for identifying any kind of disability दोस्तों। यानी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता जो है बेटा वो किसी भी प्रकार की विकलांगता की पहचान के लिए बच्चों की स्क्रीनिंग में हेल्प करेंगे, जो मैंने आपको समझाया पूरी बात दोस्तों। हाँ ठीक है, तो यहां पर आपको हम क्या बता रहे थे समझ गए। तो ये अच्छा, ये न्यूज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि दोस्तों ये आपका सोशल इकोनॉमिक इश्यूज पर क्वेश्चन है, या डिसेबिलिटी की हम बात कर रहे हैं, बच्चों की बात हम कर रहे हैं दोस्तों। हाँ तो बस ध्यान से पढ़ना क्या हो गया है तो हाँ दो, तो बस आपको ध्यान क्या देना है ये। तो हमारे देश में हमारी जो women child and development ministry है, इसने बेटा क्या लॉन्च किया है, आंगनवाड़ी प्रोटोकॉल फॉर दिव्यांग चिल्ड्रन। आंगनवाड़ी प्रोटोकॉल फॉर दिव्यांग चिल्ड्रन, कौन सी मिनिस्ट्री, वो सामने बेटा। तो इससे क्या होने वाला है, बस इतना ही पढ़ना है आपको, वो आप लोगों को क्लियर है कॉन्सेप्ट। ठीक है, और बेटा क्या इंफॉर्मेशन है, बस कुछ नहीं, क्लियर दोस्तों इन्फॉर्मेशन। मैं फिर से बोल रहा हूं, बस आप एक शब्द ध्यान दीजिएगा, आंगनवाड़ी प्रोटोकॉल फॉर दिव्यांग चिल्ड्रन, कौन सी मिनिस्ट्री है पता ही आपको दोस्तों, इससे क्या फायदा होने वाला है मालूम है आपको। तो ये गवर्नमेंट स्कीम है आपकी यार, ठीक है, और ये अच्छी इंफॉर्मेशन दोस्तों है। तो एक पॉइंट हमारा ये हो गया, आगे बढ़ते हैं भाई लोग। हाँ देखिए दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट क्या है दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट है Bengaluru to get India largest circular railway, ठीक, स्पैनिंग 287 किलोमीटर दोस्तों। तो बेंगलोर में भारत की सबसे बड़ी सर्कुलर रेलवे दोस्तों बनेगी जो 287 किलोमीटर तक फैलेगी दोस्तों। सर्कुलर रेलवे का बेटा मतलब क्या हुआ, मतलब ये, ये रेलवे दोस्तों, आप बोलेंगे तो मालूम ही है सर, ये आप क्या खींच रहे हैं लाइन वाइन, ये तो मालूम ही है सर्कुलर रेलवे का मतलब ये होगा। इसका मतलब क्या होता है देखिए दोस्तों, बेंगलोर गए हो आप लोग कभी बेंगलोर? मैं कई बार गया हूँ, बहुत बार गया हूँ बेंगलोर में, अनअकैडमी है ही बेंगलोर में दोस्तों, है ना। सो गाइस, एक बार मैं आपको बताऊं, बड़े मजे की बात है, अ, ये बात मैं इसे अप्रिशिएट करता हूँ। मैं नया नया अनअकैडमी आया था, नया नया, ठीक है, और मैं आया था टेक्स्ट बुक से, तो रोमन सर थोड़ा मानते भी हैं मुझे, तो ये मुझे बुलाया एक दिन, तो ऑफिस खुला था नया, हाँ, तो मतलब अनअकैडमी का ऑफिस थोड़ा मतलब वो था, पुराना ऑफिस था मेरा, तो वो बुलाया मुझे, तो वैसे मतलब बात हो रही थी, तो उन्होंने मुझसे बोला सर रोमन सैनी सर यार, मतलब youngest AIIMS qualified, youngest IAS अपने टाइम पे, हाँ भाई एक, एक पर्सनालिटी वो भी है। तो उन्होंने बोला अभिजीत यार ऑफिस कैसा लगा तुम्हें? मैंने कहा अच्छा लगा ऑफिस। कि किसके ज़्यादा अच्छा ऑफिस है? अब यार एक कंपेरिजन पूछ लिया, अब मैं भी यार बिना सुने बोल दिया, मैंने भी, मैंने बोला सर ठीक है ऑफिस आपका भी ठीक है, लेकिन वो ज़्यादा अच्छा ऑफिस है, मैं ऐसे ही बोल दिया है। मैंने कुछ बोला नहीं, उन्होंने कुछ नहीं लगा, ठीक है ठीक है चलो। उसके बाद दोस्तों अनअकैडमी नया ऑफिस खुला जो अभी भी है जहाँ पर। अब भाई जब नया ऑफिस खुला ना, मेरे पास आया मैसेज कि आपको अनअकैडमी रिपोर्ट करना है बेंगलुरु। मैंने कहा ठीक है भाई, पाँच दिन के लिए अनअकैडमी मुझे बुला लिया, पाँच दिन के लिए। पाँच दिन तक बस सर ने बोला ठीक है अपना क्लास वास लो, प्रॉपर मुझे कैबिन दे दिया, कैबिन में एक फ्रिज दे दिया, फ्रिज में भाई पूरा जूस और ये लस्सी सब भरी हुई थी, यहाँ काम करो कोई दिक्कत नहीं। Twenty four into seven cab दे दिया मुझे कि तुम्हें जहाँ जाना है वहाँ जाओ, तुम पाँच दिन नहीं रहोगे। अब मैं भाई फालतू बैठा था, मैंने पाँच दिन वहाँ काम किया, मैं घर आ गया। अगले वीक फिर तीन वीक कॉन्टिन्यूस में जब पहुंचा, तीसरे वीक तो मैं थक गया यार बेंगलोर से। मेरे तब उन्होंने पूछा कैसा ऑफिस है, बोले सर ऑफिस बहुत बढ़िया है आपका, नया वाला नया ऑफिस था। तो मैं समझ गया कि क्यों वो मुझे बुला रहे थे। तो <laughs> ऐसे ऐसे भी चीज़ें होती हैं, लेकिन he is great man, great personality, great man, और काफ़ी इंस्पिरेशनल देते हैं, अच्छे और अच्छे आदमी भी हैं दोस्तों रोमन सैनी सर। तो ये चीज़ थी गाइस, मतलब उन्हें ये बुलवाना था मुझसे कि नहीं, मतलब नए ऑफिस में कि तुम बोलो, जब तुम नहीं बोलोगे तो आना पड़ेगा तुम्हें हमारे ऑफिस में। भाई जिसके पास नॉलेज है, जिसके पास चीज़ें हैं, उसके अंदर ईगो होना जरूरी है, है ना, मैं हमेशा मानता हूँ। चलिए गाइस, तो फिलहाल मैं ये क्यों बता रहा था आपको बेंगलोर के बारे में दोस्तों। तो बेंगलोर में बहुत गया भी हूँ दोस्तों, और बड़ा अच्छा एटमॉस्फेयर है और एक इतिहास है दोस्तों। जब मैं पहुंचा हूँ बेंगलोर तो हमेशा बारिश होती रहती है, हमेशा वहाँ बारिश बहुत धीरे, मतलब कम टाइम की वजह होती है, लेकिन और बड़ा अच्छा मौसम दोस्तों। लेकिन बेंगलोर में सबसे ज़्यादा नफरत है ट्रैफिक से, इतना ज़्यादा ट्रैफिक है दोस्तों कि तुम परेशान हो जाओगे, समझ रहे हो। और बड़ा शहर तो ये बेंगलोर दोस्तों। तो बेंगलोर के ट्रैफिक को मैनेज करने के लिए दोस्तों, जैसे भाई क्या है, अब भाई मान लो ये बेटा बेंगलोर है दोस्तों, हाँ तो बेटा अगर मान लो ये बेंगलोर है दोस्तों, ठीक है, तो अब भाई यहाँ से ट्रैफिक है, यहाँ से ट्रैफिक है, ट्रैफिक आप कैसे बीच में मेट्रो या ट्रेन बनाओगे बेटा? अब बेटा यहाँ इंपॉर्टेंट प्लेस है, यहाँ प्लेस है इंपॉर्टेंट, यहाँ है, यहाँ है, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, हम बेंगलोर के बाहर से एक ट्रैक बिछा देंगे दोस्तों। अंदर हम जा ही नहीं पाएंगे, अंदर तो अंदर हम कहाँ जा पाएंगे, ट्रैफिक है। तो हम रेलवे ट्रैक बेटा बिछाएंगे बाहर बाहर से, ताकि सारे सारे इंपॉर्टेंट डेस्टिनेशन कवर हो जाएं। और दोस्तों जो बेंगलोर के आसपास के बड़े शहर हैं उनको भी दोस्तों इससे लिंक कर दिया जाएगा। इससे बेटा फायदा क्या होगा दोस्तों, ऐसे लोग जो बेंगलोर में नहीं रहते हैं बट जॉब के लिए बेटा आते हैं, उनको बड़ी सहूलत मिल जाएगी। तो सर्कुलर रेलवे का बेटा मतलब क्या हुआ कि बेंगलोर को बाहर से घेर लो आप, अंदर आप जा ही नहीं पाओगे।
आप बाहर से घेर लोगे तो क्या होगा बेटा, सारे आपके जो इंपॉर्टेंट डेस्टिनेशन कवर हो जाएंगे और जो आसपास के शहर वाले हैं वो भी दोस्तों बेंगलोर में आ जा सकेंगे। तो ये इसलिए बनाया जा रहा है दोस्तों। और ये पूरे भारत का सबसे बड़ा सर्कुलर रेलवे नेटवर्क हो दोस्तों का। ये चेन्नई का रिकॉर्ड ब्रेक करेगा दोस्तों, चेन्नई का, ठीक है। पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे देखिए दोस्तों, क्या हम बात कर रहे हैं, देखिए दोस्तों क्या हम बात कर रहे हैं। तो Bengaluru, Bengaluru will get a 287 kilometre circular railway दोस्तों, ठीक है, that will link all important town around it in the largest of its kind network in India दोस्तों। भाई क्या बोला गया भाई, बेंगलोर को 287 किलोमीटर की लंबी सर्कुलर रेलवे मिलेगी दोस्तों। जो बेंगलोर में तो देखो अंदर जो है मतलब वो तो है ही है, इसके आसपास के सही महत्वपूर्ण शहरों को भी टच बेटा ये ऐड करेगा और ये भारत में अपनी तरह का सबसे बड़ा नेटवर्क दोस्तों होगा, ठीक है। इस आगे बढ़िए, फिर देखिए बोला गया, देखो ये है दोस्तों, तो ये आपके सामने मैप है, हालांकि इसमें कुछ पढ़ना नहीं है आपको, आप समझ नहीं पाओगे। एक्चुअली पूरा सात पार्ट में डिवाइड है दोस्तों ये, देखो ये लिखा ना एस सेवन, एस सेवन दोस्तों। तो भाई कहना था ये सात पार्ट में हो, ये एस वन है दोस्तों, S one, S two, S three, S four, S seven, S five, ये आपको पढ़ना नहीं है, बस मैं बता रहा हूं। इसे हमने सात पार्ट में देखो ये लिया है, ये डिवाइड किया है दोस्तों, ये सात पार्ट में बनेगा। ये पूरा दोस्तों इस तरह से है, ये पूरा ये इस तरह से, ये पूरा इसमें बेंगलोर बेटा आ गया और आसपास के शहर भी इसमें दोस्तों आ जाएंगे। तो ये आपको बता रहे हैं, आपको अभी तक बस लेंथ पढ़नी है 27 और 7 पार्ट इसके होंगे दोस्तों। बस ये दो चीज पढ़नी है अभी आपको, एक ये और एक ये दोस्तों, ठीक है, और कुछ भी नहीं पढ़ना अभी आपको। आगे बढ़ते हैं और देखिए दोस्तों क्या बोला गया, देखिए Recognizing the extensive deliberation on Bengaluru's circular railway, Minister Ashwini Vaishnaw has approved rupees 7 CR for a feasibility and alignment study दोस्तों। भाई इसका मतलब क्या है, अब ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है ना, तो हमारे जो रेल मिनिस्टर हैं, जो हमारे रेल मंत्री बेटा है, इन्होंने क्या किया, इन्होंने इसके स्टडी करने के लिए, मतलब कितना फीजिबल होगा, कितना कैसे काम होगा, उसके लिए 7 करोड़ रुपए अलॉट किए हैं दोस्तों। 7 करोड़ रुपए केवल स्टडी करने के लिए, इसमें ट्रैक नहीं बिछेगा, ये केवल स्टडी करने के लिए है। तो ये आपका तीसरा पॉइंट, पहला पॉइंट लेंथ, दूसरा पॉइंट 7 पार्ट और थर्ड पॉइंट 7 CR दोस्तों, ठीक है। और कुछ पढ़ना है इसमें, देखते हैं। अच्छा, if implemented the circular railway exceeding Chennai, मैंने क्या बोला था, ये चेन्नई का बेटा रिकॉर्ड ब्रेक करेगा। बेटा चेन्नई के पास 235.5 किलोमीटर का नेटवर्क है अपना, could emerge as India's largest suburban railway दोस्तों, ठीक है। तो चेन्नई के पास अभी भारत का सबसे बड़ा ये है ट्रैक है दोस्तों, कितना 235.5 किलोमीटर का, तो ये रिकॉर्ड ब्रेक हो जाएगा। ये चौथा पॉइंट ये दोस्तों पढ़ना है। तो 4 पॉइंट पढ़ने, बेंगलुरु में जो रेलवे है लेंथ उसकी कितने पार्ट हैं, स्टडी के लिए कितना अमाउंट दिया गया दोस्तों, और किसका रिकॉर्ड ब्रेक होगा, तो ये देख लीजिए आपके सामने है, ठीक है। तो यहाँ पे गाइस हमारा पॉइंट क्लियर हो जाएगा। आगे बढ़े भाई लोग। दोस्तों एक बार मुझे प्लस वन कर देना कि हाँ सर क्लियर है।
ठीक, बढ़िया, वेरी गुड दोस्तों। चलिए गाइस आगे बढ़ेंगे दोस्तों, हाँ आगे बढ़ेंगे भाई लोग, बात करेंगे अवार्ड एंड ऑनर की दोस्तों। हाँ तो अवार्ड एंड ऑनर में हमारे पास आपके लिए क्या इंफॉर्मेशन दोस्तों, देखिए इंफॉर्मेशन दोस्तों, तो इन जो ये अगर हम बात करते हैं तो I F F I 23 ये बेटा खत्म हो चुका है। Endless border win the golden peacock award दोस्तों, यानी गाइस हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, तो यहाँ बेटा हम लोग बात कर रहे हैं आपसे international film festival of India की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये खत्म हो चुका है दोस्तों। अब इसमें क्या-क्या अवार्ड मिले हैं वो हमारे लिए बड़ी परेशानी का सब होगा दोस्तों। यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन हर साल बनते हैं, इस साल ही बनेंगे दोस्तों। देखिए हम क्या बात कर रहे हैं, देखिए दोस्तों edition. So guys fifty fourth international film festival of India, ठीक, चौवनवा international film festival of India in Goa ended with an award ceremony दोस्तों, ठीक है। तो भाई फिफ्टी फोर्थ एडिशन था किसका, international film festival of India का, और ये कहां पर हुआ बेटा, गोवा में हुआ दोस्तों। ये फिफ्टी फोर्थ एडिशन गोवा दोस्तों, दो पॉइंट याद करना है, ठीक है। आगे बढ़िए, अब बेटा क्या बोला गया है, the nine day festival concluded at doctor Shyama Prasad Mukherjee indoor stadium in Panaji Goa दोस्तों। अब भाई कहने का मतलब कि ये इवेंट कहां पर हुआ था, तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियम में हुआ था। तीसरा क्वेश्चन दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, next point, for the prestigious golden peacock award a total of 15 films comprising 12 international and 3 Indian films competed दोस्तों। इसका बेटा मतलब क्या है, सबसे जो इंपॉर्टेंट अवार्ड होता है वो कौन सा बेटा होता है, गोल्डन पीकॉक। तो गोल्डन पीकॉक अवार्ड के लिए 15 मूवीज में कंपटीशन था, जिसमें गाइस 12 मूवीज इंटरनेशनल लेवल की थी और 3 मूवी इंडिया की थी दोस्तों। ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, फिर देखिए क्या बोला गया, देखिए तो list of the winner of the I F F I दोस्तों, देखो तो भाई गोल्डन पीकॉक बेस्ट फिल्म दोस्तों किसे मिला बेटा इस बार का, तो ये बेटा मिला एंडलेस बॉर्डर्स को मिला दोस्तों। बेस्ट एक्टर मेल ये मिला है पोरिया रहीमी सैम को for the endless border. Best actor female Melanie Thierry for party of fools, ठीक है। अब इसमें क्या सब पढ़ना हमको, देखो एक मिनट, देखो ये आपको पढ़ना जरूरी है, है ना गाइस, ये हमने पहले ही आपको इंफॉर्मेशन दी थी। Satyajit Ray life time achievement award तो बेटा माइकल डगलस, याद है ना। अच्छा बेस्ट वेब सीरीज दोस्तों, तो पंचायत सीजन 2 ये तो बढ़िया थी यार, हाँ बढ़िया थी। वेब सीरीज की बात करें अगर तो पंचायत सीजन 2 बढ़िया थी दोस्तों। और गई बेस्ट डेब्यूटेंट डायरेक्टर दोस्तों, तो ये किसे मिला, ये मिला है, ये छोड़ दिया आप क्या, ये इतना यहाँ का एक मिनट, ये छोड़ दो, ठीक। स्पेशल जूरी अवार्ड ये पढ़ लेना, Rishab Shetty for the Kantara, ठीक है, ये पढ़ना है, ये पढ़ना है, ये पढ़ना है, और ये तो पढ़ना ही है बेटा इस तरह से। यानी आप एक छोड़ सकते हैं, बेस्ट डेब्यूटेंट डायरेक्टर ये छोड़ देना, बाकी इतना तो इसमें पढ़ना है, इसमें सारा पढ़ना है, इसमें best director, best jury award सब कुछ पढ़ना पड़ेगा आपको, ठीक है। और देखिए दोस्तों इसके बाद कुछ है क्या? नहीं है, तो इतना सा है बस केवल, बस अब एक छोड़ दिए, बाकी से पढ़ लेना आराम से। और एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा यहाँ से, ध्यान दीजिएगा, एग्जाम क्वेश्चन बनेगा। हम आगे बढ़ते हैं भाई लोग और बात करते हैं न्यूज नंबर टू दोस्तों। Vijayawada railway station bag the IGBC platinum rating दोस्तों, IGBC Indian green building council दोस्तों। तो विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को बेटा आईजीबीसी का प्लैटिनम रेटिंग अवार्ड दोस्तों मिला। इसका बेटा मतलब क्या हुआ, हमने बात किया ग्रीन हाउस, ग्रीन बिल्डिंग की बेटा, है ना। इसका मतलब क्या, इसका मतलब गाइस कि आपके पास कुछ कंस्ट्रक्शन है, मतलब कोई मकान है या शॉपिंग मॉल है या अपार्टमेंट है या स्टेशन है दोस्तों, और आपकी जो प्रैक्टिसेस हैं, आप कितना ज़्यादा ग्रीनरीज को सपोर्ट करते हैं दोस्तों। मैं इस बार जब अभी जब मैं आया मिर्ज़ापुर से दिल्ली, तो मैं उतरा बेटा गाजियाबाद उतरा, गाजियाबाद दोस्तों। जब हम लोग विद्यार्थी थे अपने टाइम में, तो भाई गाजियाबाद का स्टेशन और दोस्तों आज मतलब जो है काफ़ी ज़मीन आसमान का अंतर आ गया, कुछ चेंज नहीं हुआ है, लेकिन दोस्तों कूड़ादान, ठीक, गंदगी, पेड़ पौधे दोस्तों, चूने का छिड़काव गाइस, बाहर ट्रैफिक का अरेंजमेंट, बड़ा अच्छा लगा मुझे, मतलब कि हाँ मतलब ये है। और ये किसी गवर्नमेंट का बात नहीं, ये हमारे ऊपर है, ये हमारे जागरूकता के ऊपर है दोस्तों। अगर आप भी कोई सामान खा के कोई कूड़ा फेंकते हैं सड़क पर तो आप बदल नहीं ना, इसका मतलब तो ये हम चेंज होते हैं और हमारे चेंज होने से ही गवर्नमेंट चेंज होती है दोस्तों। तो जो लोग बोलते हैं कि सरकार ये कर देगी, नहीं, हम करेंगे, हम करते हैं तो सरकार हमें फॉलो करती है दोस्तों, है ना। तो कहने का मतलब सुनिए आप लोग, तो बदलाव तो है क्योंकि हम एजुकेटेड हैं, हम एजुकेटेड हैं। हमारे यहाँ दोस्तों तालीम मिलती है पढ़ाई लिखाई की, बम बनाने की नहीं मिलती है हमारे यहाँ तालीम, है ना। तो जैसे हमारा एक बगल में एक देश है, है ना। चलो भाई, इतने बेवकूफ़ ये लोग हैं बेटा, पता है कल मैं देख रहा था चैनल का, तो उसमें एक न्यूज़ एंकर था, तो क्या बोल रहा है वो कि पाकिस्तान की जो करेंसी है वो दुनिया की सबसे बेस्ट परफॉर्मिंग करेंसी है। एक्चुअली क्या हुआ वो समझिएगा। एक्चुअली गाइस पाकिस्तान की इकॉनमी काफ़ी दिन से उसमें थी गाइस, है ना। तो बेटा अभी क्या हुआ, इन्हें फ्रांस से पैसे मिले, तो जब इनको इनको फ्रांस से पैसे मिला मिला मिले तो क्या बेटा हुआ कि इनका जो फॉरेक्स बढ़ा वो, तो फॉरेक्स रिजर्व बढ़ने का बेटा मतलब क्या होता है आपको बेटा याद होगा, आज की बात हम नहीं कर रहे हैं। जब दोस्तों बिहार में लालू जी गवर्नमेंट गई थी और नीतीश कुमार आए थे बेटा, सुशासन क्या बोलते हैं हम, सुशासन बाबू बेटा, तो बेटा दैट टाइम पर बिहार की जीडीपी कितनी थी, 25% ग्रोथ पे थी। पता है क्यों? जहां पर कोई काम ही नहीं हुआ है वहां तुम थोड़ा भी काम करोगे ना तो बहुत तेजी से ग्रोथ जाती जाती है।
तो वो कह रहे थे तो मैंने सुना तो मैं समझ गया कितनी बुद्धि इनके पास है। तो कहने का मतलब अगर आप लोग भी सुनिएगा तो आप परेशान मत होइएगा कि अरे ऐसे कैसे हो गया, कुछ काम ही नहीं हुआ है। थोड़ा भी काम होगा तो वहां पे ग्रोथ दिखती है दोस्तों, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल यूएसए गाइस, हम लोग बोलते हैं कि इंडिया की इकोनॉमी फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है, इंडिया सेवन परसेंट ग्रो कर रहा है, यूएसए वन परसेंट से। इसका मतलब क्या हुआ, यूएसए खराब हो गया। यूएसए में ऑलरेडी डेवलपमेंट है ना यार, आप वहां कितना ग्रो कर लोगे, आप वहां कितना ग्रो कर लोगे, वह खुद ही ग्रोथ है वहां पर ऑलरेडी। समझ रहे मेरी बात? चलिए इधर देखिए दोस्तों, तो यहाँ पर हम क्या बात कर रहे थे कि विजयवाड़ा के बारे में। हाँ देखो, तो भाई उन्नीस की बात है, मुझे याद है दो हज़ार उन्नीस में विजयवाड़ा को बेटा गोल्डन रेटिंग मिली थी, और अब क्या बेटा मिल गया इनको, प्लैटिनम रेटिंग मिल गई बेटा। यानी आप एक स्टेशन तो हैं लेकिन आपने ग्रीनरीज पर काफी काम किया है दोस्तों, है ना। देखिए गाइस क्या बात है यहाँ पर, देखो the Vijayawada railway station has been awarded the prestigious platinum rating दोस्तों by the Indian Green Building Council for its commitment to environmental sustainability and eco friendly practices दोस्तों। जो मैंने बोला आपसे, आपको ये सब याद नहीं करना है वर्ड टू वर्ड, आपको बस ध्यान देना है कि विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन और भाई क्या करना है, इंडियन ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल, इसने प्लैटिनम रेटिंग दिया है दोस्तों। क्यों दिया है? ग्रीनरीज के लिए इनके, बस काम खत्म हो गया, ठीक। और बेटा क्या पढ़ना है देखिए, द स्टेशन, देखो the station previous gold rating achieve in nineteen, मैंने क्या बोला था कि नाइनटीन में इनको गोल्ड रेटिंग मिल चुकी है और ट्वेंटी थ्री में इन्हें प्लैटिनम रेटिंग दोस्तों मिल गई है। यही पॉइंट आपके सामने था, ठीक है इस दोस्तों एक पॉइंट हमारा ये हो गया भाई लोग। आगे बढ़ेंगे दोस्तों और बात करेंगे न्यूज नंबर थ्री। ध्यान रहे ऐसी इंफॉर्मेशन आपके एग्जाम में आएगी जरूर। Authentic, authentic is Merriam Webster word of the year for twenty three दोस्तों। तो भाई मेरियम वेबस्टर जो डिक्शनरी बैठाती है ना, इसने ऑथेंटिक, ऑथेंटिक वर्ड को वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है दोस्तों, ठीक है। देखिए पूरी इंफॉर्मेशन क्या है, पूरी इंफॉर्मेशन क्या है दोस्तों। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की डिक्शनरी बेटा है, ठीक है, मेरियम वेबस्टर, ठीक। तो इन्होंने अनाउंसमेंट किया है word of the year for twenty three is authentic, ठीक। तो यूएसए की बेटा डिक्शनरी कंपनी है, नाम क्या है, मेरियम वेबस्टर। तो इसने ऑथेंटिक को word of the year for twenty three घोषित किया गया है। तो एक पॉइंट हमारे पास ये है दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़िए, और क्या बोला गया, और कुछ नहीं बोला गया। क्लियर दोस्तों ये सब चीजें आपकी ऑथेंटिक। चलिए दोस्तों आगे बढ़ेंगे। हाँ दोस्तों आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे डिफेंस न्यूज की दोस्तों। डिफेंस में हमने दोस्तों चाइना को एक बार और थोड़ा परेशान कर दिया है। क्यों दोस्तों, देखो क्यों बेटा, दो ministry of defence ink contract with BHEL to procure sixteen super rapid gun mount दोस्तों। ये गन की बात कर रहे हैं दोस्तों। दोस्तों अभी तक क्या था हमारे देश में, ये जो सुपर रैपिड गन माउंट था वो हम चाइना से इंपोर्ट करते थे बेटा।
अब दोस्तों ये भारत में ही बनेंगे, बीएचईएल बनाएगा बेटा इसे। रक्षा मंत्रालय ने 16 सुपर रैपिड, इसे बेटा हम क्या बोलते हैं, एस आर जी एम दोस्तों, गन इसे बोलते हैं, एस आर जी एम गन बोलते हैं इसे। तो सुपर रैपिड गन माउंट, ये बेटा 16 जो है, 16 गन, ये मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस बीएचईएल से परचेज करिए बेटा। दो बीएचईएल इसमें है, तो ministry of defence in contract with BHEL to procure 16 super rapid gun mount दोस्तों। हाँ देखो पूरी इंफॉर्मेशन। तो डिफेंस मिनिस्ट्री ने गाइस एग्रीमेंट साइन कर लिया है, कितने का, 2956 करोड़ रुपए का दोस्तों, with state run BHEL to procure 16 upgraded super rapid gun mount and accessories, and accessories भी दोस्तों, मतलब ये जो नहीं है ये सब इसके आसपास जो ये सब लगे होते हैं, इसमें रडार होते हैं, सेंसर होते हैं, सब होते हैं, ठीक है, accessories for the Indian navy दोस्तों, और ये इंडियन नेवी के लिए हम खरीदेंगे। तो डिफेंस मिनिस्ट्री ने बीएचईएल से एग्रीमेंट किया है 2956 करोड़ रुपए का, किसके लिए दोस्तों, अ, 16 upgraded super rapid gun mount के लिए दोस्तों, और साथ में जो सीरीज आती है और फॉर द इंडियन नेवी, और ये इंडियन नेवी के लिए परचेस किया जाएगा, ये देख लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिर देखिए और क्या बोला गया, the upgraded SRGM will be manufactured by the BHEL at its Haridwar plant दोस्तों। तो बीएचईएल के हरिद्वार प्लांट में दोस्तों इसे बनाया जाएगा, ये देख लीजिएगा, ठीक। और आगे बढ़िए, फिर देखिए बोला गया, it is a medium calibre anti missile anti aircraft point defence system which provide a sustained rate of the fire and the high accuracy. इसका बेटा मतलब क्या है, ये एक मध्यम कैलिबर की दोस्तों एंटी मिसाइल, एंटी मिसाइल और एंटी एयरक्राफ्ट पॉइंट डिफेंस हथियार प्रणाली दोस्तों, मतलब एक गन है दोस्तों, कहने मतलब जो, जो निरंतरता दर और जो क्या बोला गया है, uh, which provide a sustained rate of the fire and high accuracy. Fire मतलब ये आग नहीं, मतलब फायर का मतलब फायरिंग की बात हो रही है, फायरिंग एंड हाई एक्यूरेसी दोस्तों। तो कहने का मतलब क्या है इसकी, मतलब आपने मूवीज में देखा भी होगा ना, वो कंटिन्यूस चलाते रहते हैं, जैसे जब आपको कोई शिप आता है ऊपर से एयरक्राफ्ट आती है तो मूवीज में देखा भी होगा, अगर कोई एयरक्राफ्ट आती है तो ये जो शिप्स होती हैं वहां से फायर होता है ऊपर ना सीधे। तो कहने का सस्टेन मतलब, मतलब गाइस मैं समझा नहीं पा रहा हूँ, मतलब कॉन्टिन्यूअस फायरिंग से होती है और इसकी एक्यूरेसी काफी हाई रहती है, तो ये इसका मतलब है दोस्तों। तो ये मीडियम कैलिबर की एंटी मिसाइल एंटी एयरक्राफ्ट है दोस्तों, गन है जो काफी सस्टेनेबल, सस्टेन होकर चलती है, मतलब कॉन्टिन्यूस चलती रहती है दोस्तों, और इसकी एक्यूरेसी काफी हाई रहती है। अगर आपने मूवीज देखी होगी तो समझोगे मेरी बात क्या मैं बोलना चाह रहा हूँ यहाँ पे, है ना। हाँ मूवी में देखा <laughs> वही, ठीक है इस, तो ये आपके सामने पॉइंट है, फिर से एक बार देख लो आप लोग क्या हम बात कर रहे हैं दोस्तों। तो ये हम लोग क्या बात कर रहे हैं, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने बीएचईएल के साथ 2956 करोड़ की डील साइन की है बेटा, ठीक है। और इसमें क्या है कि जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है ये इंडियन नेवी के लिए 16 upgraded super rapid gun mount purchase करने वाली है दोस्तों।
फिर बेटा क्या बोला गया है यहाँ पे कि ये जो आपका ये माउंट गन है ये manufactured by the BHEL at its Haridwar plant. एक पॉइंट दोस्तों ये हो गया। फिर क्या बोला गया बेटा, अब यहाँ पर इस गन के बारे में समझाया गया है which provide sustain rate of fire and high accuracy दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई लोग। तो अबाउट बीएचईएल गाइस, हाँ बीएचईएल एस्टैब्लिशमेंट ईयर 1956, हेडक्वार्टर दिल्ली, और इसके सीएमडी बेटा कौन है, mister K S Murthy. Mister K S Murthy is the CMD of the BHEL दोस्तों। हाँ आगे बढ़े भाई लोग, देखिए नेक्स्ट है गाइस बुक्स एंड ऑथर। ठीक, तो बुक्स एंड ऑथर में हमारे पास आपके लिए इंफॉर्मेशन क्या होगी दोस्तों, देखिए यहाँ पे। तो बुक्स एंड ऑथर में दोस्तों क्या लिखा है, Pranab my father, Sharmistha Mukherjee penned a biography of Pranab Mukherjee दोस्तों। यानी प्रणब मेरे पिता बेटा, ये शर्मिष्ठा मुखर्जी इनकी बिटिया जो है, इन्होंने बेटा अपने पिता के ऊपर एक जीवनी लिखी है दोस्तों। हाँ जीवनी, बायोग्राफी ऑफ प्रणब मुखर्जी दोस्तों। क्या बेटा पूरा इन्फॉर्मेशन देखिए। तो बेटा बुक का नाम क्या है बेसिकली, देखो Pranab my father a daughter remembers, a biography of Pranab Mukherjee, former thirteenth president of India दोस्तों। ठीक है, तो Pranab my father a daughter remembrance, ये यहाँ ये, ये रिमेम्बर्स, ये रिमेम्बर्स यहाँ तक दोस्तों, यहाँ तक। Pranab my father a daughter remembers, Pranab my father a daughter remembers, Pranab my father a daughter remembers, ये देखो ये वो नाम है बेटा बायोग्राफी का, हाँ, ऑथर्ड बाय द शर्मिष्ठा मुखर्जी दोस्तों। तो ये दो चीजें पढ़नी है बस आपको, ठीक है। तो Pranab my father a daughter remembers ये बुक का नाम है, और इनकी जो ऑथर है बेटा नाम क्या है, शर्मिष्ठा मुखर्जी, देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पे रिसेंट बुक एंड ऑथर की लिस्ट दी हुई है, जैसे for example thread by thread the S Kumar story Satya Sharan दोस्तों, mapping of the archive, mapping of the archive in India दोस्तों, प्रोफेसर रमेश चंद्र गौर और विस्मय बसु, दो पलों की छाव छाव में doctor Hema Joshi, snake of Himachal Pradesh Umesh Kumar Bharti and DD Bisht, and building partnership India and international cooperation captain Himadri Das दोस्तों। ठीक है, इस आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे स्टेट लेवल इंफॉर्मेशन की। ये भी न्यूज आपके एग्जाम के लिए बहुत जरूरी है दोस्तों। देखिए यहाँ पे हम क्या बात कर रहे हैं, देखिए गाइस, तो आपको पता है दोस्तों कि हमारे देश में टाइगर सबसे ज्यादा कहाँ पे है, एमपी में है दोस्तों। हाँ, तो Madhya Pradesh to get country largest tiger reserve दोस्तों। मध्य प्रदेश को दे, देश का, पूरे भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व दोस्तों मिलने वाला है। ठीक है, कैसे गाइस, देखो यहाँ पे हम क्या बात कर रहे हैं। तो in a landmark development Damoh district in Madhya Pradesh is poised to become the home of the country largest tiger reserve, marking a significant stride in the wildlife. ठीक है, देखो बेटा क्या बोल रहे हैं, एक ऐतिहासिक विकास में एमपी का दामोह, दामोह जिला दोस्तों देश के सबसे बड़े बाघ अभ्यारण्य के घर बनने के लिए रेडी है दोस्तों। यानी गाइस यहाँ पर एक बात क्लियर है, एमपी के दामोह की बात हो रही दोस्तों। अच्छा, और देखिए बोला गया, देखो The central government has greenlit the merger of the Nauradehi sanctuary with the Durgavati sanctuary दोस्तों इन दामोह गाइस। यानी बेटा दो दो सेंचुरी को आपस में मर्ज करा जा रहा है, दो सेंचुरी हैं जिन्हें आपस में मर्ज कर रहे हैं, नोरादेही को और दुर्गावती को। Creating an expensive tiger expensive tiger reserve spanning an impressive 2300 square kilometre दोस्तों। ये ऐसे पढ़ना है बस आपको। हाँ यहाँ पे देखिए भाई, कहने का मतलब क्या है कि सेंट्रल गवर्नमेंट दोस्तों एमपी के दामोह जिले में दो सेंचुरी जो हैं, एक आपकी है नोरादेही और एक आपकी दुर्गावती, इन्हें आपस में मर्ज कर रहे हैं। तो जो मर्ज करने पर टाइगर रिजर्व बनेगा उसका एरिया होगा 2300 स्क्वायर किलोमीटर, 2300 स्क्वायर किलोमीटर। तो एक पॉइंट ये है दोस्तों हमारा, और क्या बोला गया, इतना ही है दोस्तों, बस ध्यान देख लो पहले। तो मध्य प्रदेश का दामोह जिला, वहां दोस्तों दो सेंचुरी नोरादेही और दुर्गावती, इनको आपस में मर्ज किया जा रहा है और भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व बनाया जा रहा है, जिसका बेटा एरिया होगा 2300 स्क्वायर किलोमीटर का। बस इतना पढ़ना है आपको और इसमें कुछ भी नहीं अलग से पढ़ना है, ठीक है। ये गाइस स्टैटिक पॉइंट है एमपी के। Capital Bhopal, CM Shivraj Singh Chouhan, governor Mangubhai C Patel and national park बहुत सारे यहाँ पे दोस्तों हैं। Satpura national park, Bandhavgarh national park, Kanha national park, Pench national park, Madhav national park, Panna national park, Sanjay Fossil national park दोस्तों, वन विहार नेशनल पार्क, ये सब कहाँ पे एमपी में है, ठीक है इस। और मेरे ख्याल से यहीं पे हमारी इंफॉर्मेशन खत्म हो जाएगी। आपके लिए क्या इन्फॉर्मेशन है इस दिन के दो बजे, दिन के दो बजे आपको आना है जो नए बच्चे हैं, ठीक है। और देखिए दोस्तों मैं फिर से बोलूंगा ऑफर इन टुनाइट, तो इस समय अनअकैडमी एक साल परचेस करने की फीस है बेटा टू फोर डबल नाइन और दो साल की टू ट्रिपल नाइन दोस्तों। इस वीडियो के नीचे बेटा डिस्क्रिप्शन लिंक मिल जाएगी आपको, वहां जाइए वहां पे और वहां पे हमारा कोड डालिए और एडमिशन ले लीजिएगा, ठीक है। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं आपसे दिन के दो बजे और फिर नाइन थर्टी पर एमसीक्यूज के लिए। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिए दोस्तों, थैंक यू सो मच।